हेलो बच्चों आज हम लोग डिसकस करेंगे क्लास 10th NCRT Mathematics का चेप्टर 10 सर्कल ठीक है तो इस वीडियो में बेसिकली करेंगे क्या हम exercise 10.1 का introduction और साथ ही exercise 10.1 के एक के questions को हम लोग करेंगे क्या discuss करेंगे तो इसका मतलब इस वीडियो में दो चीज़ों को हम लोग को देखना है एक क्या introduction part of exercise 10.1 and solution of exercise 10.1 ओके पढ़ क्या रहे है circle तो हमें circle की पहले तो क्या मालूम होनी चाहिए definition की आखिर circle की definition होती क्या है तो सबसे पहले हम क्या write down करेंगे definition of circle तो चलिए साथ साथ मेरे write down करते चलिए तो लिकिए a circle a circle is locus a circle is locus of wind which moves which moves in such a way in such a way that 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 it that it is always that it is always at the at the constant at the constant distance at a constant distance from a fixed point from a fixed point in the plane तो यह हमारी क्या हो गए definition हो गए definition क्या हो गए a circle is a locus a point which moves in such a way that it is always at the constant distance मतना करोगे क्या constant distance from a fixed point तो circle बनाने के लिए सबसे पहले हम यह क्या लेंगे यह हमारा हो गया fixed point यह हो गया fixed point और यहां से करेंगे क्या एक constant distance ले लेंगे तो constant distance क्या हो जाएगा आपका जैसे हम यह ले लेंगे constant distance जैसे यह लिए ऐसे इसको क्या करोगे ऐसे move करते चले जाओगे यह हो जाएगा आपका constant distance किससे fixed point से चिक कराने constant distance constant distance का मतलब क्या यह distance ले लो यह distance ले लो यह ले लो शारी की distance क्या होगी अगर मान लो कि हमने यह ले रखी है यह भी 2 होगा यह भी 2 होगा यह भी 2 होगा ठिक और यह आपका fixed point और यह constant distance यही आपका circle का क्या कहलाता है radius कहलाता है और जो fixed point होता है यही आपका center कहलाता है और जो भी यहाँ पे points मिलती चली जाती है इन सारे points को जब हम मिला देते हैं तो जो यह diagram बन जाता है इसी को क्या बोलते हो circumference यह आपका हो जाता है circumference तो यह क्या थी हमारी circle की definition ठिक चली है अब circle की आप basic definitions जानगे और इसके बाद से मिलनी अब हम आएंगे जो हमारा इस chapter का क्या है syllabus होता है बहुत जादा depth में नहीं जाना है बस इतना पता होना चाहिए यह circle का radius होता है यह circumference है और कैसे यह आ है और इसका क्या होता है center होता है यह हमारी circle की क्या थी definition थी ओके अब इसके बाद से discuss करोगे जो हमारा main syllabus है तो इसके लिए करेंगे क्या concept समझने के लिए हम किये क्या कि यह एक circle consider कर लो और एक line हमने ले लिया एक circle और यह क्या ले लिया line ठीक अब इनके relation में क्या possibilities बन सकती है इसकी possibilities यह बनेगी line है मालों कि यह circle है जब यह इस line से ऐसे जाए या फिर ऐसे जाए ऐसे जाए ऐसे जाए कैसे भी जाए यह क्या कहीं भी circle को टेच कर रही है intersect कर रही है नहीं तो इस line को हम क्या बोलते है नान intersecting यह आपकी हो जाती है non intersecting line ओके पर पास दे वीडियो सब्सक्राइब कर लीजिए अब चलो अब देखो एक तो केस हो गया कि non intersecting line हो गई अब यह line क्या कर सकती है यह circle है इसको क्या कर सकती है अब यही line इस का क्या होगा नाम चेंज हो जाएगा जब circle को नहीं touch कर अब इस line सिर्फ कौन सी line देखें इन respect आप circle सिर्फ circle के respect में बात करेंगे तो circle के respect में line क्या होगा जब यह circle को नहीं touch की, नहीं कहीं intersecting की, तो इसको बोलेंगे आपका non-intersecting line, अगर यही line circle को ऐसे cut करके निकल लिया, ऐसे मतलब जो भी, तो इसी का नाम होता है second, इसी को क्या बोलते हो second, तो यह पहला case बन गया आपका first, second, और third, third case आपका क्या बन जाएगा, suppose, यह line, यह क्या होगे आपका, circle जो given था हमने लिया, और circle क्या करेगी, अब इसको यह case यह बन जाएगा, यह ऐसे touch करें, ऐसे touch करें, यह case बन सकता है न, तो यह जो lines होती है, इसी को अपन बोलते हैं, tangent, इसी को बोलते हो, tangent line, यह कौन सी line हो जाएगी, आपके, tangents line हो जाएगी, ओके, यही हमारा main syllabus है, तो आपको पता हूँ मैं चाहिए कि tangent line है क्या, तो यह तो clear हो गया न, क्या क्या, circle और line consider कर लिए, इसमें यही तीन possibilities बन सकती है, पहली को, non intersecting line, second को second, और third को क्या बोले, tangent line, clear न, ओके, आप चलो आप चलो, before pass the video, I am noted down, concept clear करते चलो, क्योंकि यह पूरा chapter के, इसका है, concept का है, तो आप हम write down क्या करेंगे, जो हमारा main syllabus है, tangent line की definition, तो write down कर लो, कि हमारे tangent line की definition क्या होती है, तो write down करते हैं, चलो, साथ साथ लेखो, a tangent, a tangent to a circle, a tangent to a circle, is a, a tangent to a circle, is a line, is a line, that, that intersect, that intersect the circle, that intersect the circle, at any, that, that any one point, यह हमारे definition हो गए, इसके tangent line के, तो tangent line क्या करा, यह tangent to a circle, यह फिर से इसका diagram बना लो, यह रहा, circle, और हमने यह ले लिया, tangent line, okay, किसके respect में tangent ले रहें, tangent line और भी होती है, लेकिन हमारा main मक्सद क्या है, हम circle के respect में सिफ tangent line की क्या करेंगे, बात करेंगे, ठीक, तो a tangent to a circle, एक circle पर tangent क्या होगा, is a line, पहली बाद, यह line है, clear है, that intersect the circle at any one point, यह आपका very very important point होता है, कि यह circle पे कहाँ touch करेंगे, at any one point, इस पे focus कर लेना, कि कहाँ पे, at any one point पे ही tangent line circle को क्या करेंगे, कि touch करेंगे, cut करेंगे, intersect करेंगे, अगर यहीं माननों कि दो पे ऐसे cut कर गए, एक ही है, एक ही है, तो यह क्या हो जाएगा, यह tangent line नहीं है, है, नहीं है ना, यह क्या था, second था, आभी हमने पढ़ा था, तो यह main important है, कि tangent line कहाँ पे, कहाँ पे touch करेंगे, at any one point पे, ओके, before pass the video, I noted down, एक concept और सीखते हैं अब लोग, और वो concept है क्या, ठीक, यह भी जान लो, ठीक, अगर, suppose, यह हमारे पास एक circle है, और हमारे पास एक यह point है, कहीं भी circle के बखर, एक point ले लोगे, तो one point से कितनी tangent line ड्रा कर सकते हो, यह आपका एदा, this, this, कितनी tangent line, two, कितनी tangent line, two, tangent line, कहां से, यह one point, तो हमेशा ड्रा कर के देख लो, अगर दो से ज़्यादा हो तो फिर बोलो, clear होगा जाएं कि कहीं भी, चाहें यह point आप यहां ले लो, बाहर ले लो, यहां से भी ड्रा करोगे, तो एक यह tangent line, एक यह, तो कोई भी अगर one point, कहां पे, circle के बाहर लोगे, तो वहां से कितने tangent line ड्रा कर सकते हो, maximum two tangent line, one point से, और condition क्या है, यह circle के बाहर है, अगर वही point circle के circumference पे होगा, तो one tangent line, यह भी concept, यूज होगा questions करते समय, okay, before pass the video and note it down, ठीक है, अब आते हैं, इसके theorem पे, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके theorem को discuss, okay students, अब क्या करेंगे, इस exercise की जो theorem first है, उसको हम लोग क्या करेंगे, discuss करेंगे, तो सबसे पहले theorem write down करें, theorem क्या करेंगे, the tangent, the tangent at any point of a circle, of a circle is, is perpendicular, is perpendicular to the radius, is perpendicular to the radius, through, through the point of contact, through the point of contact, चलिये, अब इसका क्या करेंगे, diagram ड्रा करोंगे, ठीक है, यह करता है, हमसे, सबसे पहले हमने यह बनाया, circle, अब ही इसको explain करते है, मैटा, ठीक है, यह हमने क्या बनाया दिया, एक circle, ठीक, चलो, तो कह रहा है, कि the tangent at any point to a circle, तो हमने यह ड्रा कर दिया, एक tangent line, ठीक है, tangent line, ड्रा कर लो, यह यह भी एक tangent line है, ठीक है, circle पे, आगे क्या बोल राए, of a circle, is perpendicular to the radius, is perpendicular to the radius, through the point of contact, इसी point को क्या बोलते हो, point of contact, point of contact, okay, यह हम इसको क्या ले लिए, यह हमारा हो गया, center, और radius क्या ले लिए है, हम, op, हम radius को क्या ले लिए, op, okay, इता, clear हुआ ला, अब हमको करना क्या है, यह प्रूफ करना है, क्या, यह हमारा क्या हो गया, through the point of contact, इस perpendicular, मतलब, op क्या होगा, perpendicular होगा, tangent line पे, यह हमें क्या करना है, प्रूफ करना है, तो इसकी लिए, घरों के क्या, ठीक है, सबसे पहले, लिख लो, to prove, to, prove, क्या करना है, op, perpendicular, to किस पे, ab, यह हमें, प्रूफ करना है, कि op, क्या है, ab पे, perpendicular है, तो इसको साल करने के लिए, सबसे पहले, अब लिखो, construct, construct, या construction, जो भी लिख सकते हो, लिखो, take a point, take a point, q, take a point q, on, ab, तो हमने क्या लिया, एक point यहां पे, q ले लिया, इस पे, take a point q, on, ab, take a, और इसके बाद क्या लिख लोगे, other, other than p, इसमें कहा क्या रहा है, कि कोई इस point q लिए, इसके अलावा, other than p, clear है, other than p, और construction में क्या लिखोगे, कि join, join, आपका क्या लिखोगे, join, o, q, अब यहां पे, क्या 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 करना है, इसका प्रूफ करना है, तो next heading लिखनो, क्या लिखोगे, proof, जी, proof, तो क्या करोगे, आप proof में क्या करोगे, इसको write down करते चलो, let, let, q, be a, point, let q be a point, on, a, b, other, than, p, ठीक, उसके बाद आगे लिखो, so, so, q, will, lie, out, side, the, circle, ठीक, अब यह चीज, यह line समझने वाली बात है, यह इतना compulsory है, proof करते समय, so, q, will lie, outside, the circle, देखो, किये क्या, कि हम क्या किये, इसी line, a, b, पे एक point q लिये है, ठीक है, तो जब यह point q लोगे, तो इसका location दिखाना पड़ेगा, q कहा करेगा, q will lie outside the circle, हमेशा यह circle के बाहर ही lie करेगा, कभी circle के अंदर नहीं lie करेगा, क्योंकि हमारी यह क्या है, tangent line है, ठीक, और जब यह तुम o q को ड्रा कर रहे हो, तो suppose यह point r पे इसको क्या कर रही है, cut कर रही है, ठीक, तो यहां से यह देख लो, हमारा o r, इस क्या हो जाएगा, radius, o r क्या होगा, radius होगा, अब इसके बाद से लिखनो o q, यह लिख भी सकते हो कि o q intersect the circuit at r, लिखनो इसको, यह हमारा o q, right down करनो, o q intersect the circle at r, कहां पर कट करी, r पर कट करी, ठीक, अब इसके बाद हमारा क्या होगा, concept निकल के आएगा, before pass the video and noted down, उपर से हम इसको रह कर देखा है, ओके, अब देखो, अब क्या होगा, o q intersect the circle, ठीक, at point r, अब यहां से देखो, अब यह देखो, इस लाइन में यहां से concept आपका निकल के आएगा, की, o r, less than आपका क्या हो जाएगा, o q होगा ना, o r less than o q, क्योंकि o q के बीच में कहीं r लाई कर रहा है, तो इसका मतलब, o r less than आपका क्या हो जाएगा, o q हो जाएगा, ठीक, o r equal to क्या है, आपका o p है, radius of circle, यह दोनों क्या है, circle की radius है, यह लिखनो, from equation first, अब यहां से क्या जाएगा, o p less than, क्या हो गया आपका, o q, यहां से निकल के आगया, आपका o p less than, क्या हो गया, o q के हो गया, o k, चलिए, अब इसको क्या करो, rough कर लो बट्टा, ताथ में, चलो, यह हमारा निकल के आगया, कि o p, आपका क्या हो गया, o q से क्या हो गया, less than हो गया, यहां पे reason लिख लो, so, o p, is, अब यहां पे क्या हो जाएगा, o p is, o p क्या हो जाएगा, o p is, certain time, लेखते चलो, o p is certain, certain time, any, other, any other, line, segment, any other line, segment, join, o, at, join, o at, any, point, of, a p, so, so, अब क्या हो जाएगा, o p is, perpendicular to, a b, so, o p is perpendicular to, a b, ठीक है, इसमें क्या करा है, कि, so, o p is the shorter than, अब में यहां से, हमने यह दिखा दिया, कि, o p less than, क्या कर दिया, o q, अब देखो, कोई भी point, लोगे, समझने के लिए, यह point यहां ले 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 ले, यहां पे, यह r होता, मानों, यह q होता, तब भी यहां से, क्या निकल के आजाता, o p less than, o q, कुई भी point लोगे, other than p, सारे में, यही relation आएगा, कि, o p less than, o q, यही हमने लिख दिया, कि, o p is the shorter than, सबसे छोटी, shorter than, other line segment, joining, o, at any point on a b, इसका मतलब, हम a b पे, कोई भी point लेने, चाहें वो point आएधर ही, क्यों न ले रहे हो, कहीं भी लोगे, सब में, आपकी line, o p क्या हो जाएगी, shorter हो जाएगी, और हमेशा, shorter line क्या होती है, उस line पे क्या होती है, perpendicular होती है, यह आपको पता है ना, कि उस पे क्या हो जाएगी, perpendicular हो जाएगी, तो इसका चाहो तो, यह reason भी लिख सकते हो, लिख लो, all the line, all the line segment, all the line, इसका reason कहा दे दो कह, all the line segment, draw from, all the line segment, draw from, O to the line A, B, to the line A, B, ठीक, क्या करा है, all the line segment, draw from O to the line A, B, to the line A, B, is the, in the line A, B, perpendicular, each shortest, each shortest, में यह होगा है, कि जो भी line आप ड्रा करोगे, to the line A, B, perpendicular, इस दर क्या हो जाता है, आपका सार्टेस्ट, ठीक है, perpendicular, is the shortest, ऑके, जो पर्पेंडिकुलर लाइन होती है, हो ग्या होती statewide 20-च구나 happy, हदि होती आप 30-च अरटेस्ट लाइन होती है, हमारा थेरम था, और थेरम का हमने क्या करा, प्रूफ करा, थेरम का प्रूफ देखने में, बहुत असान होता है विटा, लेकिन एक्जाम में लिखने पे इस थेरम की सबसे बड़ी समस्या है लिखते समय होता है कि सुरू कहां से करें ठिक अगर आप इतने वर्ड नहीं लिख सकते हो आप mathematical terms भी लिखते चले जाओगे क्या करोगे सबसे पहले सरकिल ड्रा कर लोगे ठिक ये तो था ना O P ये point ले लिए ये A B था इसके बाहर कोई इसी line पे कोई point ले लोगे इसको ड्रा कर दोगे और ये वाली चीज यहां से वो point क्या होगा O R और O P क्या हो जाएगा radius हो जाएगा और ये चीज दिखा दोगे कि O R हमेशा क्या होगा OQ से छोटा होगा, तो यह O P less than OQ, तो यह क्या हो जाएगा, अगर आप इतना भी लिख देते हो, और यह दिखा दोगे क्या, O P is, O P is क्या कर दोगे, Sartist, Sartist distance होगी उस पे, और हमेशा क्या होगी, Sartist distance उस पे क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है, किसी भी लाइन सेग्मेंट पे, ठीक है, समझ लो, मालनों कि यह लाइन सेग्मेंट है, यहां से क्या करो, एक ऐसे लाइन डाग कर रहो, एक ऐसे डाग कर रहो, ऐसे डाग कर रहो, और यह लाइन ऐसे, यह हमेशा क्या होती है शार टेस्ट होती है और हमेशा जो सार टेस्ट डिस्टेंस होती है क्या होगी उस लाइं पर परपेंडिकुलर डा करती है यह हमारा थेयरन था इसके बाद से अब करेंगे क्या इसके exercise 10.1 को इस्टूडेंस क्या करेंगे हम लोग discuss करेंगे before pass the video and noted down okay students अब हम discuss करेंगे exercise 10.1 अब हम 10.1 के एके questions को discuss करेंगे one by one ठीक तो पहला question क्या कह रहा है first question में ये कह रहा है आप से how many tangents can a circle have तो सबसे पहले करोगे क्या कि हमारा जो given part है क्या है a circle तो हमने एक circle ड्रा कर लिया ठीक तो ये कह रहा है कि how many tangents का है अब इस circle के पास कितने tangents होंगे ये हमें बताना है तो सबसे पहले tangent line की क्या definition होती है कि circle के one point पे one tangent line ऐसे हम क्या कर सकते हैं ड्रा कर सकते हैं ये कोई एक point हो गया one tangent line यहाँ एक point है ये रहा है तो इसका मतलब हम circle के हर point पे हर each and every point पे हम करेंगे क्या one tangent line ड्रा कर सकते हैं तो सबसे पहली बात क्या हूँ कि हमें number अगर tangent lines बतानी है तो circle के circumference पे कितने points है अगर हम उसको find out कर लेंगे तो हम number up tangent lines को बता सकते हैं तो circle पे कितने points हो सकते हैं one two three four five six seven eight nine ten count कर से चले जाओ count ही नहीं होगा क्योंकि यहाँ one two two count कर रहे हैं इसके बीच में भी बहुत सारे points हैं इसमें total कितने points हैं in finite points uncircumference up circle और हर point से कितनी tangent line ड्रा कर सकते हो one tangent line तो infinite point है तो आपकी क्या हो जाएगी infinite tangent line तो a circle है क्या हो जाएगा infinite tangent lines ओके यह आपका था question number first अब इसके बाद आते हैं second question पे question number second में क्या कर रहा है fill in the blanks ओके इसमें क्या कर रहा है कि a tangent to a circle तो सबसे पहले आपन करेंगे क्या ये एक circle ड्रा कर लिए ठिक और tangent to a circle अब एक circle पे क्या है एक ये tangent है ठिक tangent है intersect it in कितने points में intersect करेगा तो हमेशा अभी हमने इसके previous question में question number first में यही discuss किया था कि one point पे कितनी tangent line one tangent line अगर ये tangent line है circle पे तो ये कितनी जगे इसको touch करेगी intersect करेगी सिर्फ हो सिर्फ one तो इसका answer क्या हो जाएगा one okay one point पे that's clear ना अब आते हैं next question number two पे इसमें कह क्या रहा है कि a line intersecting a circle in a line intersecting a circle in two points अब question आपसी ये बोल रहा है पहले बात circle है कितने point पे touch कर रहा है कट कर रहा है ये intersect two points पे कर रहा है ना a line intersecting a circle in two points इच कांड ये definition ही हो जाती है इसको क्या बोलते हो second है second तो ये क्या हो जाएगा आपका second ये हो गया second ओके अब आते हैं इसके third part पे दोको बटा question के answer रखने नहीं है इसके with concept जो भी हमने अभी concept पढ़ा है उसका use करके a questions को ऐसे discuss करके साल पिया जाएगा अब इसका third part क्या बोल ला है इस circle can have parallel tangent at the most देखो कितने हो जाएंगे at the most देखो और इसके बाद से अब कहां पे आएंगे question number इसके fourth part में fourth part में क्या बोला है कि the common point of a tangent to a circle ठीक है ये वाला the common point of a tangent to a circle ठीक है tangent to a circle and the circle is called इसको क्या बोलते हो आप इस point को क्या बोलोगे point of contact इसका क्या नाम हो जाता है आपका point of contact ये हमने question number one और two को क्या discuss किया अब क्या करेंगे question number third को discuss करेंगे okay अब आते हैं कहां पे question number third पे okay students अब हम discuss करेंगे question number third question number third में बोल किया रहा है कि a tangent pq at a point p of a circle of radius five centimeter तो सबसे पहले करोगे क्या कि five centimeter का radius लेके एक circle ड्रा कर लेंगे ठीक है और ये रहा हमारा tangent line pq ये हम tangent line का ले लिए pq ले लिए और ये suppose ये center हो गया o और ये हो गया p ये given है हमारा five centimeter ये हमारा क्या है given है five centimeter ओपी की length चिक और ये हमारा pq tangent हो गया meet a line through the center o at a point q अब center o को q से ऐसे मिला दिया okay so that o q equal to 12 centimeter इसकी length रे दिया o q की 12 centimeter length pq अब यहां perpendicular होगा tangent line पर इसको लिए लोग since since op perpendicular to pq पहला काम लिए कि op perpendicular किस पर हो जाएगा pq पर ठीक है अब क्या अब इसकी proving नहीं लिखाओ कि ना statement लिखने की जरूरा थेंगे अंडर इस्टूड है ठीक है अब चलो लिखो इन कि ट्रेंगल ओ पी क्यूंसा ट्रेंगल या लिख सकते हो कि इन राइट एंगल ट्रेंगल opq यहां से क्या हो जाएगा आपका oq square equal to op square और plus pq square अब इसकी लेंथ आपकी दे रखा है 12 square यह हो जाएगा 5 square और plus pq square implies that pq square 144 minus 8 यह आपका हो जाएगा 119 यह हो जाएगा pq square ठीक अब यहां से आपकी pq की लेंथ क्या आजाएगी अंडरूट 119 cm तो हमारी pq की लेंथ क्या आगए अंडरूट 119 cm यह हमारा क्या हो जाएगा final answer ओके before pass the video I am noted down इसके बाद हम आएगे next question number 3 पे अब देखो question number 3 में क्या कह रहा है question number 3 में क्या कह रहा है parallel to a given line तो सबसे पहले हमारा क्या है कि यह एक line given है ठीक draw a circle एक circle draw करना है ऐसे है यह हमारा given देखो यह हमने circle एक draw कर लिया और यह हमारी क्या है एक line है ठीक क्या कह रहा है two line parallel to a given line अब इस line के parallel हमको दो line draw करनी है condition क्या है one is tangent तो tangent line आपकी क्या होगी यह होगी डूसरी tangent यह भी हो सकती है आप tangent यह भी draw कर सकते थे यह इसके parallel हो सकता है चाहें यह ले लो चाहें यह ले लो बात क्या है सेम है, ठीक, दिए, लेसे, लोजो छज़ाइन आपकी क्या हुले यह एक पिर्लर लाइन होगे, ठीक चा को यह यह लाइन मिले लो यह लाइन मिले रहा है रहले हैं और क्या कही रहा है such that one is tangent and other is a second और तूसरी लाइन क्या हो यहापकी second हो गई टिक तूदा circle actually इसका जो construction करते हैं इसके लिए पुरी geometry box की ज़रूरत होगी हमने इसको क्या किया है roughly draw कर दिया है यह circle है यह given line है इसके parallel two lines हमने draw कर रखी है कौन सी एक यह parallel line है और तूसरी यह यह कौन सी line हो गई आपकी tangent tangent line हो गई और यह क्या हो गई आपका second हो गई यह क्या करना था यह हमारी exercise 10.1 और 10.1 का introduction पूरा finish हुआ इसके बाद हम next exercise 10.2 पे आएंगे with introduction next video में तब तक के लिए this is what the west human लगा के पढ़िये बहुत ही interesting chapter है सरकित tension लेके नहीं पढ़ना है हमें नहीं लगता है कि अभी तक आपने जो पढ़ा इसमें कुछ आपको miss करना हो अब इसको बैठ के रटने के भी ज़वरत नहीं है यार मायत रटने की चीज नहीं होती है एक बार समझ लो दिमाग में बैठा लो और concept सीख लो जिस दिन concept सीख गए concept से पढ़ना मायत सीख गए फिर खेल मायत का हो जाता है ठीक है चलो ये concept बता था questions one by one करते चले गए okay this is all the best हसते रहे पढ़ते रहे और मस्कुराते रहे